हाँ जी दोस्तों, सभी को नमस्कार। मैं हूं आपका अपना दोस्त Prabhpreet Singh और आप सभी का स्वागत है Micro Irrigation यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि raingun system को खेत में कैसे फिट किया जाता है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये वीडियो देखने के बाद आपको पूरी जानकारी हो जाएगी कि raingun को खेत में कैसे फिट किया जाए। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और साथ में जो बेल का आइकॉन है उसको प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं ऐसी ही नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत आ जाए। तो चलिए आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, ये एच डी पी पाइप्स हैं। ये पोर्टेबल पाइप्स होती हैं। बीस फीट की लेंथ होती है हर पाइप की और हर पाइप के आगे क्लम्प लगा होता है। आपने इजीली इस क्लम्प को पाइप के साथ कनेक्ट कर देना है और आगे पाइपें लगाते चले जाना है। यहाँ पे हमने ये कंट्रोल वाल्व निकाला हुआ है मेन पीवीसी पाइप से और इसमें एक गेट वाल्व दे दिया है। अगर आपने पंप के आगे लगाना है तो सीधा इस पीसीएन को आप अपनी जो मोटर है उसके आगे लगा सकते हैं। इसी तरह से जहाँ पे आपने raingun को लगाना है वहाँ तक आपने इन पाइपों को कनेक्ट करते हुए चले जाना है। ये पाइपें वेट में बहुत ही हल्की होती हैं, बट इनकी ड्यूरेबिलिटी बहुत है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इन पाइपों को एक बंदा आराम से दो तीन पाइपों को उठा के फिट कर सकता है। इन पाइपों का साइज दो इंची, ढाई इंची, तीन इंची और चार इंची में अवेलेबल होता है। आप अपने डिस्चार्ज के हिसाब से इन पाइपों का चयन कर सकते हैं। इन पाइपों को आ, इन पाइपों का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि आपने जहाँ पे raingun को चलाना है वहाँ पे चलाने के बाद वहाँ से उठा के आप raingun को आगे कहीं शिफ्ट कर सकते हैं जहाँ भी आपने अपने खेत को पानी देना है। और इनका क्लम्प ईजली लग जाता है और ये निकलता नहीं है जब तक कि आप इसको ना निकालें। ये है दोस्तों हमारी raingun. ये डेढ़ इंची की raingun है। डेढ़ इंची का मेरा मतलब है कि इसका इनलेट जो है वो डेढ़ इंची का है। ये इसके साथ ट्राईपोड स्टैंड है। ये स्टैंड होता है raingun को मजबूती के साथ खड़ा रखने के लिए। इस स्टैंड को लगाते समय आपने बड़ा ध्यान रखना है कि इसको मजबूती से ज़मीन में गाड़ दें, क्योंकि हमारी जो raingun है वो हाई प्रेशर के ऊपर चलती है, ताकि जब ज़ोर से raingun चले तो वो दबाव के कारण स्टैंड गिर ना जाए। इसको अच्छी तरह से आप ज़मीन में गाड़ दीजिए। और ये हमारा दोस्तों जो raingun के बेस में आप देख रहे हैं पीसीएन लगा होता है। इन पाइपों को आपने ऐसे ही क्लम्प के साथ raingun को इसमें फिट कर देना है। ये हमारी raingun इस पाइप के साथ फिट हो गई है। अब हम लोग इसके स्टैंड को अच्छी तरह से ज़मीन में फिट कर देंगे।
आपने अपने खेत के सेंटर में raingun को लगाना है, जहाँ पे आप मान लीजिए कि चारों तरफ अपना खेत सौ सौ फीट तक हो। जो raingun का तीन के जी के ऊपर हमें रेडियस मिलेगा वो तकरीबन सौ फुट का मिल जाएगा। अभी हमने स्टैंड को अच्छी तरह ज़मीन में धंसा दिया है। इस raingun में दोस्तों नोज़ल आती हैं बारह एम एम, चौदह एम एम, सोलह एम एम और अठारह एम एम की। जब भी आपने फसल की बिजाई की है उस समय आपने बारह एम एम नोजल का इस्तेमाल करना है। बारह एम एम नोजल का डिस्चार्ज बाकी नोजलों से कम होगा और पानी की बूंद छोटी होगी। अगर डिस्चार्ज कम होगा तो पानी की बूंदें भी छोटी जाएंगी। ऐसे दोस्तों आप नोजल को चेंज कर सकते हो। नोजल को आपने फसल के हिसाब से, पानी के हिसाब से लगाना है और फसल की एज क्या चल रही है उसी के हिसाब से आपने नोजल को लगाना है। यहाँ से आपने नोजल को खोल लेना है और नोजल को खोलने के बाद आपने यहाँ पे दूसरी नोजल लगा देनी है। दोस्तों जो raingun का सबसे बड़ा फ़ायदा होगा वो ये कि जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन पूरी सॉइल को मिल जाएगी raingun के चलने से। ऊपर से जैसे ही पानी गिरेगा और वो नीचे ज़मीन में जाएगा तो पूरी की पूरी नाइट्रोजन डिसॉल्व होकर ज़मीन में मिलेगी। और साथ में दोस्तों जो भी इसमें इंसेक्ट्स होंगे, पेस्ट्स होंगे फसल के ऊपर, वो सारे के सारे raingun से धुल जाएंगे। raingun के ये बहुत फ़ायदे होते हैं। और एक तरह से आप खेत में बारिश कर रहे होते हैं और बारिश का आप जो भी पानी ऊपर से फसल को मिलता है उसके फ़ायदे बहुत होते हैं। ऐसे आपने नोजल को फिट कर लेना है। नोजल को अच्छी तरह से आप कस लीजिए ताकि जो यहाँ पे किसी किस्म की कोई लीकेज ना हो। इस raingun को आप किसी भी डिग्री के ऊपर भी फिट कर सकते हैं। अब हमारी raingun फिट हो गई है तो अब हम लोग इसको चालू करते हैं। अभी आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे हमें तकरीबन नब्बे फीट के आसपास इसका रेडियस मिल रहा है। डायामीटर 180 फीट है। यहाँ पे हमारा प्रेशर इस समय जो चल रहा है वो तीन के जी के ऊपर ये raingun ऑपरेट हो रही है और इसका जो डिस्चार्ज आ रहा है वो तकरीबन साढ़े तीन एल पी एस के आसपास आ रहा है। साढ़े तीन एल पी एस दोस्तों। मैं उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो देखने के बाद आपको raingun को फिट करना आ गया होगा। फिर भी इसके रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल हो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। ऐसी ही और भी वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।